बॉलीवुड में एनिमल आते जाते रहते हैं, लेकिन एनिमल का भी शिकार करने वाला hunter the original bad boy सिर्फ एक ही है, salman khan. नाम तो सुना ही होगा। एक ज़माना था जब पिक्चर सिर्फ सलमान के नाम से हिट हो जाती थी, बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड्स कांपने लगते थे। लेकिन फिर हुआ वही जिस बात का डर था, भाई ने फैंस के प्यार को हल्के में लिया और पब्लिक ने भाई की फिल्म्स को उठा के पटक दिया। tiger 3 जैसा पावरफुल सिनेमा भी भाई के पुराने कारनामों की वजह से रातों रात बर्बाद हो गया। उस पर मेकर्स की उल्टी सीधी प्लानिंग सोने पर सुहागा। लेकिन वो कहते हैं ना, सौ सुनार की एक लुहार की, तो भैया सारे पाप का पश्चाताप करने का गोल्डन चांस सलमान भाई के हाथों में आया है। संदीप रेड्डी वांगा, इनको किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत तो है नहीं, ये खुद के बारे में जितना नहीं बोलते उससे ज़्यादा बाकी लोग इन पर डिस्कशन करते हैं। भाई सौ करोड़ लगा के नौ सौ करोड़ बनाने वाली स्कीम से थोड़ी बहुत जलन तो सबको होगी ना यार। अब हर कोई पसंद नहीं करता बोल्ड रॉ डेयरिंग सिनेमा। हाँ तो बात ऐसी है, sandeep vanga का फ्यूचर इन फिल्म इंडस्ट्री है बहुत ज़्यादा ब्राइट, लेकिन इतनी लाइट जिससे करियर सूरज जैसा चमक जाए। उसके लिए ज़रूरत पड़ेगी ट्रक भर के पब्लिक की, और जिस फिल्म को देखने गांव-गांव से लोग ट्रक भर के आ जाएं, उसका हीरो इस बंदे के अलावा कोई दूसरा नहीं होगा। जी हाँ, एक रिपोर्ट घूम रही है मार्केट में गोल गोल बहुत तेजी से कि sandeep vanga ने अपनी next to next to next film में सलमान भाई को अप्रोच किया है। सिर्फ इतना नहीं, पता ये भी चला है कि फिल्म का सब्जेक्ट एकदम डार्क होने वाला है, माने एनिमल भी जिसके सामने शर्मा जाए ऐसा कंटेंट। और ये फिल्म कोई फैमिली ड्रामा नहीं होगा, पापा बेटे वाला। इस बार संदीप भाई थ्रिलर लेके आएंगे जिसको समझने के लिए दिमाग भगाना पड़ेगा। बाकी क्राइम तो मिलेगा ही, उसके बिना sandeep vanga का सिनेमा पूरा नहीं होता। बंदूक वगैरह इनका बेटर हाफ जो है। और सलमान भाई जिस फिल्म में है उसमें एक्शन नहीं डाला तो क्या खाक salman khan को लेकर फिल्म बनाई। डार्क, क्राइम, एक्शन, थ्रिलर, ये चारों चीजें एक फिल्म में। मुझे पता है न्यूज़ जरूरत से ज्यादा मीठी है जिसको सुनकर डायबिटीज का खतरा है, लेकिन सपने देखने पे कोई टैक्स थोड़ी लगता है भाई। एक बार को सोच के देखो, salman khan जिनका नाम हमेशा जोड़ा जाता है एक सेफ सिनेमा बोले तो फैमिली कंटेंट के लिए इजी एंड सिंपल, और sandeep vanga जिनको फिट किया जाए फैमिली शब्द के अनुलोम विलोम में, ऐसा सिनेमा जिसको परिवार के चार लोग भी साथ बैठकर कभी ना देखें। क्या जबरदस्त कॉम्बिनेशन हो जाएगा ना। लिटरली थिएटर के बाहर लाइन लग सकती है, क्योंकि पब्लिक तो भूखी है उस चीज़ के लिए जो सोचने में इम्पॉसिबल लगता है। देखो Salman Khan after the failure of Tiger 3 थोड़ा सीरियस तो हो गए हैं अपने करियर को लेकर, जिस वजह से ज़्यादा चौंकिएगा मत अगर एक ना एक दिन ऐसा आ जाए जब फैमिली सिनेमा छोड़कर वो वाकई कुछ अलग टाइप का एक्सपेरिमेंट करके पब्लिक के होश उड़ा दें। अभी द बुल आने वाली है जिसको करण जौहर ने प्रोड्यूस किया है और डायरेक्शन विष्णु सर कर रहे हैं, जिन्होंने शेरशाह जैसा एक्सपीरियंस डिलीवर किया था। उसके बाद टाइगर वर्सेस pathaan का चांस भी बन रहा है। वाई आर एफ के स्पाई फ्रेंचाइज को वापस ऊंचाइयों पर लेकर आना इन दोनों एजेंट्स की जिम्मेदारी है। देखो विद ड्यू रिस्पेक्ट, बुल और टाइगर वर्सेस pathaan बहुत बड़ी मूवीज हैं और बॉक्स ऑफिस पे इनका रिजल्ट पॉजिटिव होने के हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं, लेकिन salman khan को इन दोनों फिल्मों में सोचकर कुछ अलग मिलेगा, नया मिलेगा, डिफरेंट होगा, ऐसी वाली फीलिंग्स दूर दूर तक नहीं आ रही हैं। बट सिर्फ एक अफवाह, रूमर जो salman khan को sandeep vanga से जोड़ सकती है, उसकी वजह से दिमाग में कुछ कुछ होता है राहुल, तुम नहीं समझोगे। अब जितना मुझे पता है और यकीन है, salman khan कमबैक लोडिंग है सर, फॉर श्योर, बंदा कुछ तो बड़ा करेगा जो किसी ने नहीं सोचा है। और अगर इस सफ़र का रास्ता sandeep vanga से होकर गुजर जाता है ना सर, तो पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर तीनों याद रखेंगे, ऐसा हाल होगा बॉक्स ऑफिस का। स्वाहा। वैसे हंटर नाम जचता है ना उस फिल्म के लिए, बाय गॉड। बताओ फिर फैंस जी, salman khan को फैमिली ड्रामा छोड़कर वांगा के साथ वाऊ वाऊ करना चाहिए कि नहीं? आप लिखो आराम से सोचकर, मैं तैयारी करती हूँ अगले वीडियो की। बस थोड़ा सा इंतजार, जल्दी मिलेंगे। Take care, bye bye.